गुजरात के पाटड़ी तालुका के हन्यवनियानी गांव की रहने वाली हसीना चार साल पहले एमबीबीएस की पढ़ाई करने यूक्रेन के टर्नोपिल शहर में गई थी। हसीना ने कहा, जब रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो हमारा शहर भी रेड जोन में था। रात में सायरन बजाया गया, सभी से कहा गया कि वे अपनी लाइट बंद कर बेसमेंट में चले जाएं। तब मैं बहुत डरी हुई थी। हम सीमा से 200 किलोमीटर दूर थे, लेकिन कुछ भी करके बस में वहां पहुंचकर 10 किलोमीटर पैदल चलकर बॉर्डर पर पहुंचे, जहां माइनस फाइव डिग्री ठंड में तीन दिन भूखे प्यासे रहना पड़ा। सीमा पार करने के बाद रोमानिया के दूतावास ने हमें अच्छी सुविधाएं प्रदान की और इंडिगो बाय एयर ने रोमानिया से दिल्ली की व्यवस्था की और मैं दिल्ली से बस द्वारा मेहसाणा आई, जहां मेरे पिता मुझे लेने के लिए आए। आज जब मैं अपने गृहनगर नवियानी गांव आई तो मेरे परिवार और गांव वालों में खुशी का माहौल था।
साढ़े तीन ईयर से मैं मेडिकल अभ्यास के लिए यूक्रेन में यूक्रेन के टर्नोपिल सिटी में रह रही हूँ। जब हमें पता चला कि रशियन रशियन आर्मी यूक्रेन पे अटैक करने वाली है तो हमने टिकट करवाई और तब जाने से पहले तब तभी यूक्रेन की कीव कैपिटल एयरपोर्ट पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर अटैक हुआ, तो तब हम वहाँ रह, रह, रह रहने लगे। और तब गवर्नमेंट ने जारी किया कि जब रात रात के आठ बज के बजे तब सबको सायरन सुनाई देगा, तब सब लोगों को बिल्डिंग में सारी लाइटें बंद करनी है और पूरे रात के रात के लिए वहाँ शेल्टर में बेसमेंट में गुजारना होगा रात, पूरी रात। और तब ये जानकर हम घबरा गए। उसके दूसरे दिन बॉर्डर खुलने वाली थी, ये न्यूज़ हमें पता चली।
सीतापुर के लहरपुर तहसील क्षेत्र के अंतर्गत कोर्ट के आदेश पर सीज हुए दर्जनों ईंट भट्टे नियमों की ताक पर रखकर अधिसूचना का फायदा उठाते हुए पिंक कलर की मजबूत पकड़ पर अधिकारियों के संरक्षण में चल रहे हैं। बता दें कि सीतापुर के लहरपुर तहसील मुख्यालय से चंद कदम की दूरी पर चांद ईंट ब्रिक फील्ड जैसे दर्जनों ईंट भट्टे संचालित किए जा रहे हैं। सूत्रों की माने तो अनुसार लगातार मिल रही शिकायतों को देखते हुए प्रदूषण विभाग लखनऊ से कुछ अधिकारी खनन अधिकारी को साथ लेकर उक्त ब्रिक फील्ड की जांच के लिए आए थे, लेकिन संरक्षण दे रहे तहसील लहरपुर के अधिकारी जांच टीम को गुमराह करने के उद्देश्य से उन ब्रिक फील्ड की जांच तो करा दी जो वैध रहे। जांच टीम के जाते ही अवैध ब्रिक फील्ड के मालिकों को बुलाकर पिंक कलर के वजन की सांठगांठ प्रारंभ कर दी गई, जिससे कार्य सुचारू रूप से चलता रहे। सवाल यह उठता है कि जब कोर्ट के उक्त ब्रिक फील्ड नियम विरुद्ध होने पर संचालन पर रोक लगा दिया गया है तो जारी आदेश की अवहेलना करते हुए लहरपुर तहसील के संरक्षण दे रहे अधिकारी मात्र मोटी कमाई के लिए आदेशों को ताक पर रखकर बिना एनओसी ईंट भट्टे चलवा रहे हैं।